नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका Business दोस्त आशीष अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. दोस्तों, Franchise Batao पर मेरे पास बहुत सारी क्वेरीज आती हैं कि आप किसी petrol pump की Franchise बताएं, और इवन दो जब हम Franchise फेयर लगाते थे तो बहुत सारे लोग आकर हमसे बोलते थे कि हमें किसी petrol pump की या फिर लुब्रिकेंट रिलेटेड Franchise दिलवाएं। तो आज का ये वीडियो मैं आपको एक petrol pump की Franchise के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपको बहुत लो बजट में मिल जाएगी, लो कॉस्ट में मिल जाएगी। दोस्तों, नॉर्मली अगर आप किसी petrol pump की Franchise खोलना चाहते हैं तो आपको कम से कम 70 से 80 लाख रुपए से लेकर 2 करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट करना होता है। दोस्तों, सेल आपके लिए एक ऐसी Business Opportunity लेकर आया है जहां पर आप अपना petrol pump और साथ ही साथ लुब्रिकेंट का Business मात्र 15 लाख रुपए में स्टार्ट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको शेल Company के बारे में सब कुछ बताऊंगा, ये Company कहां से आई है, यहां पर India में इनका कितना Business है, आप किस तरीके से इस petrol pump की Franchise लेकर लाखों रुपए महीने का कमा सकते हैं। तो दोस्तों, इस Business Opportunity के बारे में सब कुछ जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का बटन है, उसे क्लिक करें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके सभी वीडियो सबसे पहले देखें। दोस्तों, सेल यूएस बेस्ड एक Company है जो कि India में काफी लंबे समय से Business कर रही है। इनका जो मेन Business है लुब्रिकेंट का Business है, लेकिन पिछले कुछ सालों से इन्होंने petrol pump business में भी एंट्री की है और अब अपने Business को पूरे India में बढ़ाने के लिए इन्होंने एक ऐसी Business Opportunity निकाली है जहां पर Company का भी आपके साथ इन्वेस्टमेंट रहता है और आपका रिस्क मिनिमाइज रहता है और सिर्फ 15 लाख रुपए में आप Company के साथ मिलकर petrol pump ले सकते हैं। तो इसके बारे में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। मैं सीधा आपको Company की वेबसाइट पर ले जाकर वहां पर आपको सारी इंफॉर्मेशन दूंगा कि किस तरीके से आप इस Business को स्टार्ट कर सकते हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और ये Business आपको कैसे अप्लाई करना है। तो दोस्तों, मेरे साथ बने रहें, सीधा चलते हैं Company की वेबसाइट पर और जानते हैं इस Business Opportunity के बारे में बिल्कुल विस्तार से।
सो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे शेल के बारे में। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि शेल है क्या। दोस्तों, शेल जो Company है ये रॉयल डच शेल के नाम से 1907 में फॉर्म हुई थी, जो कि लंदन की एक छोटी सी दुकान में फॉर्म हुई थी। आज के दिन 70 से ज़्यादा कंट्रीज में इनका Business फैला हुआ है। 93,000 से ज़्यादा लोग इनके लिए काम करते हैं। दोस्तों, अगर हम India की बात करें तो India में आज के दिन 8500 से ज़्यादा एम्प्लॉई शेल के लिए काम कर रहे हैं और इनकी प्रेजेंस 6 स्टेट से ज़्यादा में है, जिसमें से कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, महाराष्ट्र, गुजरात और असम मेजर स्टेट्स हैं। दोस्तों, इनका जो Business है, इनका जो मेन Business है वो रिफाइनरीज, पोर्ट्स और पेट्रोलियम से रिलेटेड है। दोस्तों, अगर हम देखें पूरे वर्ल्ड में इनके जो स्टेशन हैं, इनके जो फ्यूल स्टेशन है वो कहाँ कहाँ हैं, तो आप इनकी वेबसाइट पर डायरेक्टली देख सकते हैं, जो स्टोर लोकेट, जो स्टेशन लोकेटर है कि अलग-अलग कंट्रीज़ में कितने कितने स्टेशन है जो आपको ये रेड मार्क नज़र आ रहे होंगे कि बुल्गारिया में 817, टर्की में 949, चाइना में 1116 और India में 345 स्टेशंस ऑलरेडी आ चुके हैं। अब आपके पास भी एक अपॉर्चुनिटी है कि आप शेल का Petrol Pump ओपन कर सकते हैं। तो हम जानते हैं कि सेल का Petrol Pump ओपन करने की क्या कंडीशंस हैं। इससे पहले दोस्तों मैं आपको कुछ फोटोग्राफ दिखा रहा हूँ ये कि India के जो Petrol Pumps हैं वो किस तरीके से हैं। सो फ्रेंड्स, हम जानते हैं कि आप किस तरीके से सेल का Petrol Pump ले सकते हैं। इसके लिए हम लोग डायरेक्टली इनके लिंक पर चलते हैं। ये Business Opportunity है सेल रिटेलरशिप की। इन्होंने जो Business Opportunity दी है Petrol Pump की, वो उसका नाम रखा है सेल रिटेलरशिप। अब सेल रिटेलरशिप इसका नाम क्यों रखा है? क्योंकि दोस्तों आप बेसिकली एज ए रिटेलर काम कर रहे हैं सेल के लिए। आपके अंदर जो क्वालिटी देखती है Company, वो सिंपली ये क्वालिटी देखती है कि आप एक सेल्स के लीडर होने चाहिए। अगर आपके अंदर सेल्स की क्वालिटी है then आप सेल के लिए Petrol Pump ओपन कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम जान लेते हैं इस Company के बारे में थोड़े विस्तार से। दोस्तों सेल जो सेल रिटेल है वो वर्ल्ड का नंबर वन मोबिलिटी रिटेलर है और 25 मिलियन कस्टमर एक दिन में सर्व करते हैं और 11 बिलियन से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस एवरीडे होती हैं। इनके तियालीस हज़ार से ज़्यादा स्टेशंस हैं और 70 से ज़्यादा कंट्रीज़ में इनकी प्रेजेंस है। अब फ्रेंड्स इनकी जो Business Opportunity है, जो रिटेल Business Opportunity है, वो Business Opportunity क्या है? दोस्तों सेल का जो सर्विस स्टेशन है, जिसे हम फ्यूल स्टेशन या Petrol Pump भी कहते हैं, ये एक प्योर कमिटमेंट Business है। इनके जो दोस्तों मेजर सर्विस स्टेशन हैं, ये 24 by seven, three sixty five a day open रहते हैं। मतलब कि दोस्तों ये कभी बंद नहीं होते हैं, हर टाइम इनके Petrol Pump आपको ओपन मिलेंगे। सो दोस्तों शेल को ऐसे ही कमिटेड लोग चाहिए जिनकी की टीम हर वक्त सर्विस प्रोवाइड कर सके। सो फ्रेंड्स ये पूरा Business कॉन्सेप्ट क्या है? एज ए सेल रिटेलर या फिर shell petrol pump के ऑनर के रूप में आपको काम क्या क्या करना पड़ेगा दोस्तों? आपको कस्टमर सर्विस देनी है। कस्टमर सर्विस देने के अलावा दोस्तों रिटेल ऑपरेशंस बहुत अच्छे से करने हैं, profit and loss account management करना है, Business अप्रोच अपनी दिखानी है, आपके अं-, आपके अंदर एंथुसियाज्म होनी चाहिए और सबसे बड़ी चीज़ कमिटमेंट होनी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर सबसे अच्छी चीज़ और सबसे बढ़िया चीज़ जो आपके लिए है दोस्तों, यहाँ पर जो कंप्लीट लैंड है, कंप्लीट इंफ्रास्ट्रक्चर है और फ्यूल है, वो कंप्लीट आपको सेल अपने कॉस्ट पर दे रहा है। इसके लिए आपको कोई भी कॉस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। किसी भी Petrol Pump में होता क्या है फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले लैंड लेनी होती है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना होता है और फिर उसके बाद आप Petrol Pump ओपन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको शेल ये सब चीज़ें रेडी करके दे रहा है। यहाँ पर जो आपका इन्वेस्टमेंट आता है, आपका इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आपको इन्वेंट्री के रूप में आता है और कुछ आपसे सिक्योरिटी ली जाती है। आगे मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। अब यहाँ पर आपका रॉयल्टी क्या रहता है, आप कितना अर्न करेंगे। दोस्तों जितना भी प्रॉफिट आप अर्न करते हैं, जो भी कमीशन अर्न करते हैं फ्यूल सेल्स की, वो 100% आपकी होती हैं। इसमें से एक पार्ट रॉयल्टी के रूप में आपको Company को देना होता है। साथ ही साथ Company आपसे एक्सपेक्ट करती है आपके डे टू डे Business को ग्रो करोगे और आपके पास ग्रोथ के प्लान होने चाहिए।
दोस्तों, Company के पास बहुत सारे रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन से प्रोडक्ट आपके यहाँ पर चलेंगे और कौन से प्रोडक्ट आप ज़्यादा सेल कर सकते हो, वो प्रोडक्ट्स आप अपने Petrol Pump पर रख सकते हो। यहाँ पर अगर आपके खर्चे की बात करें तो आपके जो खर्चे होते हैं, जितना भी स्टाफ आप रखेंगे उस स्टाफ की सैलरी और मेंटेनेंस आपका खर्चा है। इसके अलावा जो भी इन्वेंट्री मैनेज करनी है आपको इस पंप पर, वो कर, वो इन्वेंट्री आपको मैनेज करनी है। दोस्तों, सेल के साथ जो एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, यहाँ पर दिखाया गया है कि साढ़े आठ लाख से लेकर साढ़े दस लाख रुपए तक आप हर साल का एस्टिमेट कर सकते हो कि इतना प्रॉफिट आपको आ सकता है। अगर मंथली हम बोलें तो कहीं ना कहीं सत्तर हज़ार रुपये से लेकर नब्बे हज़ार रुपये तक आप आसानी से एक Petrol Pump को ऑन करके कमा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके पास एक इनकम का चांस भी है, प्लस में एक बहुत बड़ा कस्टमर बेस आपसे जुड़ेगा, तो उस कस्टमर बेस को आप कई सारी और भी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। लेकिन जो फैक्ट एंड फिगर्स हैं ये कंफर्म कंफर्म फिगर्स नहीं है, ये on the basis of various pumps हैं, ये कम या ज़्यादा हो सकती हैं। अब यहाँ पर आपका इन्वेस्टमेंट कितना होगा दोस्तों, आपका जो कंप्लीट इन्वेस्टमेंट है वो 15 लाख रुपए है, जिसमें से 7 लाख रुपए सिक्योरिटी होती है और 8 लाख रुपए आपको डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए अपने पास रखने होते हैं। कौन इस पंप को ले सकता है? सबसे पहली चीज़ जो मिनिमम एजुकेशन है वो ग्रेजुएट होना चाहिए, ग्रेजुएट या इक्विवेलेंट होना चाहिए, 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिटेल में, सेल्स में या फिर हॉस्पिटल या फिर हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में। कम से कम 15 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी होनी चाहिए, मेन पावर को हैंडल करने की कैपेसिटी होनी चाहिए, मतलब कि बंदा एक लीडर होना चाहिए। आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अच्छे से समझ सकते हो और आप प्रॉफिट निकाल के ला सकते हो। आपकी आपकी फाइनेंशियल क्रेडिबिलिटी स्ट्रांग होनी चाहिए और आपके अंदर लर्निंग की क्षमता होनी चाहिए। अगर ये सब चीज़ें हैं आपके अंदर तो आप आसानी से सेल का Petrol Pump ले सकते हैं। एक बार मैं आपको दोबारा से सब चीज़ें बता देता हूँ दोस्तों। सेल आपको एक रिटेलरशिप अपॉर्चुनिटी दे रहा है, जहां पर आप सेल के साथ मिलकर Petrol Pump खोल सकते हैं, जहां पर आप सेल के पंप, सेल के फ्यूल के अलावा अदर प्रोडक्ट्स भी सेल कर पाएंगे। इसके लिए आपको कंप्लीट जो इन्वेस्टमेंट होती है वो 15 लाख रुपए की होती है। जो लैंड, इंफ्रा और अदर इन्वेस्टमेंट होती है वो सेल आप अपने आप करके देता है। सेल आपसे यही उम्मीद रखता है कि दोस्तों आप अपनी कमिटमेंट दिखाएंगे, फुल टाइम आप लॉयल्टी दिखाएंगे, आप ग्रोथ की तरफ इस Business को लेकर जाएंगे और प्रॉफिट निकाल कर देंगे। जो भी प्रॉफिट आता है दोस्तों, जो कमीशंस आती है वो कमीशंस आपकी होती हैं, लेकिन एक छोटा सा पार्ट जो रॉयल्टी का होता है वो आपको Company को देना पड़ता है। यहाँ पर जो आपके मेन खर्चे हैं, एक खर्चा आपका जो सबसे बड़ा खर्चा है वो है आपका स्टाफ का खर्चा। इसके अलावा आपको जो डे टू डे एक्सपेंसेस होते हैं और इन्वेंट्री में जो इन्वेस्टमेंट है वो इन्वेस्टमेंट आपका होता है। सो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है अबाउट सेल्स। यहाँ पर आपको कुछ फोटोग्राफ्स दिखा रहे हैं जो कि इनके रिटेलर्स की हैं। आप देख रहे हैं सोवित खेमका जी, रूपाली गुवाते जी। साथ ही साथ यहाँ पर दोस्तों कुछ क्वेश्चंस हैं जो अक्सर लोग पूछते हैं कि मॉनेटरी इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट है या नहीं है। येस दोस्तों, यहाँ पर बताया गया 15 लाख रुपए की टोटल मॉनेटरी इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट है। आपके पास कोई लैंड होनी चाहिए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए? नहीं, आपके को कोई लैंड नहीं चाहिए। कंप्लीट लैंड आपको शेल खुद प्रोवाइड करके देगी। दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो क्वालिफिकेशन मैंने आपको बताई कि आप सेल्स लीडर होने चाहिए। प्रोसेस कितना लंबा है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ऐसा नहीं है कि आज आप अप्लाई करेंगे और कल आपको सेल का Petrol Pump मिल जाएगा। दोस्तों सेल का Petrol Pump का जो प्रोसेस है वो चार महीने लंबा प्रोसेस है। इसमें बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, जैसे कि सबसे पहले जहाँ पर आपने अप्लाई किया वहाँ पर सेल ओपन करना चाहता है कि नहीं चाहता है। उसके बाद अगर सेल ओपन करना चाहता है तो सेल वहाँ पर लैंड सर्च करेगा, लैंड वहाँ पर मिलेगी। लैंड मिलने के बाद दोस्तों ट्रांसपोर्टेशन देखेगा कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितना आ रहा है। आपका प्रॉपर एक इंटरव्यू होगा, उसके बाद ये देखेंगे कि आपको ये मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। Then उसके बाद जब सब चीज़ें ओके रहती हैं उसके बाद ये पंप आपका ओपन होता है। आपकी एक्सपेक्टेशन कितनी होनी चाहिए इनकम की? दोस्तों यहाँ पर इन्होंने क्लियरली बोला है कि आप आठ लाख से लेकर दस लाख रुपए तक अर्न कर सकते हैं। अब साथ ही साथ आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं इस प्रोग्राम के लिए, तो अप्लाई करने के लिए दोस्तों सबसे पहले ये जो ईमेल आईडी आपको नज़र आ रही होगी retailer hash inquiry at the rate Shell dot com, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। दोस्तों आप अपना कंप्लीट बायोडाटा आप यहाँ पर भेज दीजिए with willingness to opening of the Shell petrol pump, यहाँ पर आप डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर नीचे एक फॉर्म दिया गया है, आप चाहें तो इस पूरे फॉर्म को भी फिल कर सकते हैं। इस फॉर्म में आपको क्या-क्या फिल करना होगा, आपको अपना पूरा नाम, middle name, last name, email address, phone number, अभी आपका क्या Business है, कितने साल का आपका ऑपरेशंस का एक्सपीरियंस है, साथ ही साथ आप कौन से स्टेट से हैं, कौन से सिटी से हैं, अपना रिज्यूमे यहाँ पर आप अपलोड कर दीजिए। उसके बाद आप सबमिट कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों with in with in a month आपके पास क्वेरी, विद इन ए मंथ आपके पास फ़ोन आ जाएगा या फिर आपका रिवर्ट आ जाएगा। Then जो कंप्लीट प्रोसेस है वो कंप्लीट प्रोसेस सेल आपके साथ अपने आप करेगा। दोस्तों इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप डायरेक्टली सेल पे ही अप्लाई करें। यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई का सबसे बढ़िया ऑप्शन है। आप किसी को भी कॉल करने की बजाय सीधा सेल डॉट इन पर जाएं। ये लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इस डिस्क्रिप-, इस डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करें और यहाँ से अप्लाई करें। और दोस्तों अप्लाई तभी करें जब आप पंद्रह बीस लाख रुपए लगा सकते हैं। और दोस्तों अगर आप आंध्र प्रदेश, असम, गुजरात, कर्नाटका, महाराष्ट्र, म-, मेघालय, तमिलनाडु या तेलंगाना इन स्टेट से हैं तो आप इन स्टेट के आसपास के स्टेट से हैं तभी आप अप्लाई करें, क्योंकि अगर आप अदर किसी स्टेट से अप्लाई करेंगे तो हो सकता है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज़्यादा होने की वजह से आपको Franchise ना मिले। सो फ्रेंड्स, आ, मैं आशा करता हूं कि मैंने आपको काफ़ी जानकारी दी होगी शेल के बारे में। और अगर आपको जानकारी चाहिए तो नीचे लिंक दिया गया है, इस लिंक पर आप क्लिक करिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन खुल जाएगी।
आप इनके बारे में कंप्लीट नॉलेज इनकी वेबसाइट से ले सकते हैं।
तो दोस्तों, आपने जाना कि आप किस तरीके से shell petrol pump की Franchise ले सकते हैं और इस Franchise लेने के फ़ायदे क्या हैं। इसी तरीके के Business मैं आपके लिए आगे भी लेकर आता रहूंगा। अगर आप इसके अलावा भी किसी petrol pump की Franchise के बारे में इंटरेस्टेड हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, और अगर आप इसके बारे में कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं या फिर हमसे वन टू वन डिस्कस करना चाहते हैं तो एक बहुत ही नॉमिनल कंसल्टेंसी फ़ी के साथ आप हमसे बातचीत कर सकते हैं। आप डायरेक्टली नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर कर पेमेंट करें और हमसे वन टू वन बात करें। सो फ्रेंड्स, मैं हूं आशीष अग्रवाल, आपका अपना Business दोस्त, और ऐसी ही Business अपॉर्चुनिटीज मैं आगे भी आपके लिए लेकर आता रहूंगा। आप बने रहिए इस चैनल पर, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।